मच्छ औटार क्राचीन समय में असुरू का आटंग बर गया था और पूरे पिट सी जल्मंगना हो गई थी तब मच्छी के रूप ने स्रीहरी का पहला मच्छ और टार हुआ था विश्नु जी ने मच्छी के रूप ने राक्षासों का वट किया और पिट्री को जल्स निकाला था बरवान विश्नु का दूसर अवितार कुडमा है देवता और दानों ने मिलकर समुद्र मन्थन किया था उस समय विश्नु जी ने कुर्मा यानी कछव के रूप में अवटाल लिया था कुरवता ने मंदार परवत अपने कवश पर धारू किया था इसके पाद देवता और अश्रो ने समुद्र को मता था इसके अफ्तार बड़ा है प्राच्चिन का लेलना चिनांगे एड्याकने पड़ी इसके पसमुद्र में चुपा दिया था उस समय अबवान इसके ने बड़ा की रूप में अफ्तार लिया बड़ान विष्णो का चौथा नर्सिंग अफ्तार है खेरन कश्यम नाम के असुर का फुत्र पहलाद है जिसे भत प्रेलाद के नाम से जाना चांता है प्रेलाद की रख्षा की ये विष्णो जी ने नर्सिंग अफ्तार लिया था और घेरन कश्यम का बड़ किया था असुर के राजा बली का घमन तोड़ने के लिए भगवान विष्णो ने वान अफ्तार लिया था राजा बली ने वामन देव को तीन पग जमीन देने का वच्चन दिया था तो वामन देव ने एक पग में धर्ती और दूसरे पग में स्वरबना पलिया था तो राजा बली ने तीस्टा पग अपने सर पर खुआ लिया और वे बाता लोग पूद गे भगवान दूस्नों ने सुरांग देव उप में ठटा उता लिया था और सुरांग दी ने अधिकां विज़ाएं अपने माता से दिख ली थी वे पूधों पप्षियों तक के भाता नमस्ते थे और उनसे बात कर लगते थे उन्हें जानमारे थे सथैं उसम ओध्रों राजल जुक ने शरांग रोपन विज़्णू जीने सत्रौ दालिया था नावर का आदंड था शिरांग उसका बद गूजिया था और इतीनों लोगों को इसके आतक से मुझे दिलाई थी फगवार किस्टो दे स्टुटो के रूप दे आठो अताल दिया था तो पर योग बे कार्च दोयोद जैसे हमें मियों का आतक कबढ़ गया था उसमें स्रीकेश का जर्गु हुआ नेकर स्टुटे कर्च का बच्किया और कारो वर्ष का अर्ष करवाया और धर्व की जाप्रा की गौतम बुद भगवार मिश्नों के नौवे अप्तार माने जाते हैं उन्होंने बहुत धंखित थापना की थी गौतम बुद ने समाज को जिनका से दूर रहने का उपडेश दिया था भवार मिश्नों का दस्वा अवतार कैकी है यह भी प्रकट नहीं हुआ है लेकिन कई उसके अन्ध में जब अधर्वन काफी बर जाएगा तब भवार मिश्नों कैकी के रूप में प्रकट होंगे और इस और रूप की स्तापना करेंगे दन्यवाद झाल